हेलो एवरीवन, मैं हूं आपकी अपनी Soulmate Shabana. क्या आपके मन में कुछ इच्छाएं हैं, कुछ wishes हैं जो आप पूरा करना चाहते हैं और बहुत समय से सोच रहे हैं कि आपकी वो इच्छाएं कब पूरी होंगी? चाहे वो प्रॉपर्टी से लेके हो, चाहे प्रॉस्पेरिटी से, वेल्थ से, घर से, चाहे अच्छी जॉब, चाहे करियर, कोई भी, चाहे आपकी शादी, आपका love relationship, कोई भी, कोई भी इच्छा जिसको कि बहुत समय से आप सोच रहे हैं कि वो आपकी मनोकामना कब पूरी होगी। तो आज मैं आपके लिए ये थ्री Pile रीडिंग आपके लिए लेकर आई हूं। इसमें से you have to select your pile. इसमें से आपको अपनी एक Pile सेलेक्ट करनी है। अपने मन में उस इच्छा को सोचना है कि आप कौन सी इच्छा के पूरे होने का इंतजार कर रहे हैं और क्या वो आपकी पूरी होने जा रही है। ये जो Pile रीडिंग है ये timelessreading है। जिस वक्त जब भी जिसके भी मन में कोई विश आए, कभी भी कोई विश मैनिफेस्ट करना चाहता है, मनोकामना करना चाहता है या चेक करना चाहता है कि क्या उसकी इच्छा पूरी होगी, तो वो इस रीडिंग को किसी भी वक्त कर सकता है। अपनी अलग-अलग wishes के लिए भी, अलग-अलग दिन भी, अलग-अलग समय में, एक दिन के अंदर भी आप ये रीडिंग अपने लिए कर सकते हैं। आपको क्या करना है, आपको सिर्फ आंखें बंद करनी है और जिस भी विश के बारे में आप सोच रहे हैं, चाहे वो love relationship की हो, पैसे की हो, करियर की हो, health की हो, इस रीडिंग से मैं आपको ये पूरी तरह कोशिश करूंगी बताने के लिए कि आपकी कौन सी इच्छा पूरी होने जा रही है। ये रीडिंग जिस भी आप दिन करेंगे, जिस भी पल आप ये रीडिंग देखेंगे या इसको प्रैक्टिस करेंगे, उसका रिजल्ट आपको तीन महीने के अंदर अंदर मिल जाएगा, क्योंकि ये timelessreading है, ये जनरल रीडिंग है। अगर आप एक Pile के साथ आपका जो है कनेक्शन नहीं होता तो आप नेक्स्ट Pile देख सकते हैं।
तो हम शुरू करते हैं। आपको क्या करना है? एक लंबी गहरी सांस खींचनी है, आंखें मूंदनी है, कुछ पल के लिए सोचना है, विचार करना है कि आपकी क्या इच्छाएं हैं, या एक बार में एक ही इच्छा आपको देखनी होगी। तो आपके पास एक yellow candle का Pile है, एक blue candle का Pile है और एक green candle का Pile है। टाइम स्लॉट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा, जिसने जिस Pile की रीडिंग देखनी हो आप देख सकते हैं। तो चलिए आंखें बंद करिए, गहरी लंबी सांस खींचिए, मालिक की तरफ ध्यान लगाइए, मन में पॉजिटिव इच्छा करिए और इच्छा आप ये करेंगे कि मेरी ये इच्छा पूरी हो गई है। ये इच्छा नहीं करें, ये नहीं कहेंगे कि होगी कि नहीं होगी, नहीं, आपको पॉजिटिव affirmation ही करना है। आपको ये कहना है कि मेरी ये इच्छा पूरी हो गई है। तो चलिए मैं सिर्फ एक से लेके पांच तक गिनूंगी और आप उतनी देर में अपनी प्रेयर कर लेंगे। एक, दो, तीन और चार, पाँच। तो चलिए हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम येलो Pile की रीडिंग करेंगे। तो जो हमारे बाकी के पाइल्स हैं उनको हम फिलहाल के लिए साइड में रख देते हैं, ठीक है। और जो हमारी येलो Pile है, जो हमारी येलो Pile है उसकी पहले हम रीडिंग करेंगे। तो देखें आपके लिए एंजल्स क्या लेकर आए हैं, आपकी कौन सी इच्छा पूरी होने वाली है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि आपकी जो भी इच्छा होगी तीन महीने का समय लेगी, क्योंकि ये रीडिंग जिस भी दिन आप देखेंगे उस दिन से तीन महीने के लिए होगी। अगर आप एक महीने के बाद देखेंगे तो एक महीने के बाद जिस भी दिन आप देखेंगे उससे आगे तीन महीने के अंदर अंदर आपकी ये विश जो है पूरी होने वाली है। चलिए हमने ये कार्ड्स निकालने शुरू किए। देखिए कार्ड्स क्या कह रहे हैं कि आपकी जो भी विश है वो कोई भी विश हो सकती है। कार्ड्स आपके बहुत अच्छे आए हैं जहां तक मुझे नजर आ रहा है। और चलिए देखते हैं, एक एक करके हम रीड करना शुरू करते हैं।
जी चलिए अब हम देखते हैं हमारा फर्स्ट Pile के लिए जो ये सेवन कार्ड्स मैंने ये निकाले हैं, तो ये ये बता रहे हैं। पहला कार्ड, पहला कार्ड हमारा है eight of pentacles. Eight of pentacles, pentacles जो होता है अर्थ एलिमेंट को शो करता है, और जो हमारी अर्थ होती है वो बहुत स्ट्रांग होती है और उसके जो रिजल्ट्स होते हैं वो भी बहुत स्ट्रांग होते हैं, यानी कि उनकी ऑथेंटिसिटी पे हम फेथ कर सकते हैं, विश्वास कर सकते हैं। ठीक है, तो हमारा पहला कार्ड आया है एट ऑफ पेंटिकल्स, फिर आया है पेज ऑफ वॉन्ड्स, फिर आया है एट ऑफ वॉन्ड्स। ये हमारा अर्थ एलिमेंट का कार्ड है, ये हमारा वॉन्ड्स का है और ये भी हमारा वॉन्ड्स का है। तो आपके कार्ड्स ये कह रहे हैं कि आपको जो भी आपकी इच्छा है उसमें जो है कार्ड्स ये कह रहे हैं बहुत इन्वेस्ट करना पड़ेगा। उसमें अब आपको पैसे इन्वेस्ट करने पड़ेंगे कि मेहनत इन्वेस्ट करने पड़ेगी। आपको जो है दोनों ही चीज़ें बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट करनी पड़ेंगी। आपका पैसा भी बहुत लगेगा और आपकी मेहनत भी बहुत लगेगी, क्योंकि ये आ गया आपके पैसों का कार्ड और ये आ गया आपके करियर का कार्ड, मेहनत का कार्ड। और ये जो पेज ऑफ वॉन्ड्स है, ये पेज ऑफ वॉन्ड्स ये बताता है कि ये जो वॉन्ड्स हैं ये फायर एलिमेंट के होते हैं। इन इनकी जो प्रवृत्ति होती है वो फायर, अग्नि होती है। और जो एनर्जीज ये बता रही हैं कि आप अगर जोश के साथ काम करेंगे, पूरी कंप्लीट ऑथेंटिसिटी के साथ अपना पूरी एनर्जी लगा के काम करेंगे, तो अगस्त तक आपका जो है बहुत आपको चेंजेस नजर आएंगे अपनी लाइफ में। जून, जुलाई, अगस्त जो आपका करियर ग्राफ, अगर आप करियर को लेके चल रहे हैं तो आपका करियर ग्राफ बहुत तेजी से ऊंचाई की तरफ बढ़ने वाला है, क्योंकि ये कार्ड जो है आपके करियर के लिए है। हो सकता है आप कहीं बाहर आउट ऑफ इंडिया, या हो सकता है इंडिया के अंदर भी अगर कहीं और आपका आपकी इच्छा है ट्रैवल करने की काम के सिलसिले में या किसी भी सिलसिले में अगर आपकी वो इच्छा है तो वो इच्छा आपकी ज़रूर पूरी होगी। अगर आपकी इच्छा है कि आप बहुत सारा पैसा कमाएं तो उसके लिए आपको जो है इन्वेस्ट भी करना होगा। लेकिन हाँ, कि जो भी आपके रिजल्ट्स आएंगे वो लॉन्ग टर्म रिजल्ट्स आएंगे, तो इसमें जो भी आपने इच्छा की उसके बहुत सारे चांसेस हैं पूरे होने के। मुझे जो इच्छा नज़र, आपकी विश नज़र आ रही है, मुझे ज़्यादातर यही नज़र आ रही है कि आपको बहुत सारा पैसा चाहिए और आपको बाहर ट्रैवल करनी है और अपने करियर को बहुत आगे लेके जाना है। तो उसके लिए मुझे बहुत अच्छे चांसेस दिख रहे हैं, जो कि अगस्त तक आपकी ये इच्छा आपको 80% तक नज़र आ जाएगी। उसकी जो है झलक आपको नज़र आने लगेगी, ठीक है। उसके लिए अपनी इच्छा को पूरा करने के लिए आपको हो सकता है लोन लेना पड़े। आप किसी बैंक से लोन लें चाहे ना लें, पर आपके पास ऑटोमेटिकली, क्योंकि ये काम होना है, आपके पास ऑटोमेटिकली जो है हेल्प आ जाएगी। बट हाँ, जो है आपका फिर अगेन यहाँ पे चैरियट का कार्ड आया, यहाँ पे भी जर्नी का कार्ड आ रहा है, तो ये बता रहा है कि आपको फील्ड वर्क बहुत करना पड़ेगा। आपको अपनी इच्छा पूर्ति करने के लिए बहुत दौड़ धूप भी करनी पड़ेगी, यानी कि हाथ पे हाथ धर के कुछ नहीं होने वाला। ये जो जो भी आपकी इच्छा आपने कामना करके ये जो फर्स्ट Pile सेलेक्ट किया है, उसके साथ आपकी इच्छा पूर्ति होती नजर आ रही है। कंपटीशन बहुत ज़्यादा नजर आ रहा है। ये देखिए यहाँ पे जो फाइव ऑफ वॉन्ड्स है, ये दिखा रहा है कि बहुत कंपटीशन है, आपको बहुत लोगों का सामना करना पड़ेगा। और अगर आपका करियर का है तो भी बहुत कंपटीशन टफ है। अगर पैसे भी कमानी है, बहुत अर्निंग आपको चाहिए, तो भी आपका कंपटीशन बहुत ज़्यादा टफ है। और अगर आपको बाहर जाना है तो थोड़ी जद्दोजहद लगेगी, लेकिन आप बाहर ज़रूर चले जाएंगे। तो जो भी आपने इच्छा की है, यहाँ पे 80% आपकी वो इच्छा पूरी होती नज़र आ रही है। तीन महीने के अंदर अंदर आपकी आपको बहुत ज़्यादा जो है उसका झलक नज़र आनी शुरू हो जाएगी और वो अपने जो है आप, आप, आपको बताना शुरू कर देंगे। जो आपकी लाइफ में सिचुएशन डेवलप होएगी, डेवलपमेंट होती चली जाएगी और जो है आप बहुत ज़्यादा प्रॉमिसिंग कार्ड्स हैं। बस जहाँ कंपटीशन की बात आए वहाँ पे घबराना नहीं, डरना नहीं, क्योंकि जीत आपकी ही होगी। क्योंकि लगता है ऐसा कि इस मंथ तो नहीं, अगले मंथ जो है ये टू ऑफ जो स्वॉर्ड्स है ये ज़रूर ये कह रहा है कि आप थोड़ा सा कंफ्यूजन में आ सकते हैं। आपके दिल और दिमाग में थोड़ा सा एक कंफ्यूजन स्टेट आ सकता है। हो सकता है आप फोकस से अपना जो है आपका ध्यान भटके, पर आप फोकस से अपना ध्यान मत बटाइएगा। और अगर आप ध्यान रखेंगे, फोकस रखेंगे, टारगेट को आप कंप्लीट करने में मेहनत करते रहेंगे तो आपको जो भी आपकी विश है वो पूरी तरह से मैनिफेस्ट होगी। लेकिन अगर आपका ये कोई relationship के लिए आपने अपनी विश मांगी थी और आपका फर्स्ट Pile आपने सेलेक्ट किया, या शादी के लिए आपने जो है विश मांगी थी और आपने फर्स्ट Pile सेलेक्ट किया, तो उस केस में मैं ये ज़रूर कहूँगी कि अभी वक्त नहीं आया। relationship में जो है गर्मी नज़र आ रही है, थोड़ी सी तकरार हो सकती है, थोड़ी सी जो फाइट की या मिसअंडरस्टैंडिंग की, मिसकम्युनिकेशन की स्थिति हो सकती है, मन मुटाव हो सकता है, थोड़ा ऐसा हो सकता है कि आपका relationship मटेरियलिस्टिक हो जाए या जहाँ पे relationship है या शादी, वो तीन महीने तक हमको नज़र नहीं आ रही और उसके चांसेस भी बहुत कम नज़र आ रहे हैं। और अगर आप इसको health के बारे में आपने सोचा और फिर आपने ये फर्स्ट Pile आपने सेलेक्ट किया, तो health के लिए भी आपको ये कहेंगे कि आपको एलर्जी हो सकती है, कोई डस्ट से एलर्जी हो सकती है, कुछ जो है ये हीट एलर्जी हो एलर्जी हो सकती है, खाने पीने का आपको ध्यान रखना होगा, आपको एसिडिटी बहुत हो सकती है, तो उसी तरह का हल्का खान पान रखिएगा, आपको पित्त की शिकायत हो सकती है। हाँ, आपको कोई ऐसी बीमारी नहीं होगी, ऐसी जो health क्राइसिस नहीं होगी कि आपको कोई चिंता करनी पड़े। जो है आप जो है छोटी मोटी तकलीफ़ें ही आपको होंगी और जो कि बहुत जल्दी सॉर्ट आउट हो जाएंगे, तो उसमें आपको डरने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो ये आपके जो फर्स्ट Pile में से आपकी रीडिंग आई है और आपको करियर और प्रॉपर्टी या पैसा कमाने में 80 परसेंट आपको सक्सेस मिलेगी और बाकी चीज़ों में relationship और love में, love relationship में या शादी में, उसमें कुछ अभी आपकी इच्छा पूरी होती नज़र नहीं आ रही है। हाँ, health में भी जो है छोटी मोटी चीज़ें होंगी, वो मैंने आपको बताया किस किस तरह की आपको तकलीफ़ें हो सकती हैं, तो आप अपनी सेहत का थोड़ा ध्यान रखिएगा। अब हम देखते हैं आपके लिए हमारे एंजल कार्ड्स, टैरो कार्ड्स ने क्या कह रहे हैं। हमारे एंजल टैरो कार्ड्स आपके लिए ये दो कार्ड्स मैंने निकाले हैं और उनमें से एक कार्ड कह रहा है queen of earth. Queen of earth कह रहा है thoughtful, creative, warm and sensible. Make time for those around you. Take a sensible approach. Deal with challenges in a kind and understanding manner. कह रहे हैं कि जो भी चैलेंजेस, क्योंकि मैंने आपको बताया कंपटीशन चैलेंजेस आपको बहुत आएंगे, पर आप उनको बिल्कुल अच्छे से जो है जीत लेंगे। तो कार्ड यही कहता है कि सेंसिबल अप्रोच, सोच समझ के आप डिसीजन लीजिएगा और अपने चैलेंजेस से डरिएगा मत और अंडरस्टैंडिंग से जो है दूर की सोच के आप जो भी स्टेप लेंगे या जो भी आप कदम उठाएंगे वो बिल्कुल आपको सक्सेस दिलाएगा। Next life experience archangel Chamuel कहते हैं a significant life event, a powerful revelation that leads to change, time to spread your wings. तो मैंने आपको कहा ही था कि अगस्त तक आपके बहुत अच्छे करियर के लिए तो बहुत ही अच्छा नज़र आ रहा है मुझे आपके कार्ड्स, और बाहर की ट्रैवलिंग के भी ऐसे आपको अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। तो दिस इज़ द टाइम कि आप अपनी जो है विंग्स जो है फैलाएं और बिल्कुल जो है फिर उससे उड़ने की तैयारी कर लें, आपकी विश ज़रूर पूरी होगी। ये जो एंजल्स हैं उन्होंने भी आपको एक message भेजा है और उन्होंने कहा है फैमिली हार्मनी। फैमिली हार्मनी ये कह रहा है कि जो भी आप करें, जो भी करें, अपनी फैमिली को साथ में लेके करिएगा। अपने घर के लोगों से सलाह मशवरा करके, आपके बड़े बुजुर्ग हैं घर में, आपके जो भी लोग घर में हैं, मम्मी पापा हैं या हस्बैंड हैं या वाइफ हैं, जो भी हैं, सबसे सलाह मशवरा करके और तभी जो भी स्टेप आप उठाने की सोचें तो सबके साथ मिलकर जो है आप स्टेप उठाइएगा। तो ये हमारी फर्स्ट Pile, Pile की रीडिंग थी और ये विश स्प्रेड था आपका। तो आई आशा करती हूँ आपको आपके जो है आंसर मिला होगा कि आपकी विश कितने परसेंट पूरी होगी और कौन सी विश आपकी पूरी होगी। तो चलिए अब हम सेकंड Pile की तरफ चलते हैं। जिन्होंने सेकंड Pile सेलेक्ट किया है वो जो है अपनी सांस खींचिए, आंखें बंद करिए और मैनिफेस्ट करिए। अपने उस विश के बारे में सोचिए जिसके लिए आपने ये स्प्रेड खोला है, उसके बारे में सोचिए और देखते हैं आपकी विश कितने परसेंट पूरी होती है। ठीक है, चलिए, तो आपका पहला कार्ड आया फूल, सेकंड आया आपका टेन ऑफ वॉन्ड्स, नेक्स्ट आया seven of wands, then queen of pentacles, temperance, six of cups और फिर आया आपका फोर ऑफ वॉन्ड्स। ये आपके कार्ड्स आए हैं। अब जो भी आपने विश, जिस भी विश के पूरा होने के लिए आपने ये Pile सेलेक्ट किया है, चलिए अब उसकी तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहले तो जिन लोगों ने ये सोच के ये Pile सेलेक्ट किया कि उनकी इन तीन महीनों में क्या शादी फिक्स होगी, क्या उनकी लाइफ सेटल हो जाएगी, क्या उनके लाइफ में प्यार आएगा, तो जी हाँ, खुशखबरी है। जहाँ तक मुझे नज़र आ रहा है, एक जो फर्स्ट लुक मैंने देखी और फर्स्ट लुक में ही आपके कार्ड्स बता रहे हैं कि आपकी लाइफ की एक नई शुरुआत होने जा रही है। जिन लोगों ने भी love relationship या शादी के लिए ये Pile सेलेक्ट किया। अब हम देखें, पहला कार्ड हमारा आता है द फूल। बिल्कुल आप बिल्कुल आपने जो है सब कुछ जो है भगवान पे, ईश्वर पे छोड़ दिया है। आपने ये सोच लिया है कि जब उसकी इच्छा होगी तभी सब कुछ होगा और आपने जो है उनके सामने समर्पण कर दिया है। ये आपने बहुत अच्छा किया है। एक वक्त ज़रूर रहा कि आप थोड़े से जो है अभी अभी भी हो सकता है, आपने समर्पण तो किया है, लेकिन कहीं पे आपको एक बर्डन सा भी लगता है, कहीं पे आपको ऐसा भी लगता है कि कब होगा, कैसे होगा और ये आपकी इच्छा कब पूरी होगी। पर मैं आपको ये बता दूं, इस शादी के लिए या लव relationship के लिए कोई आपने बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करी है। सेवेंटी परसेंट जो है मुझे मेहनत नज़र आती है, क्योंकि आप अपना करियर बनाने में आप ज़्यादा जुटे रहे, अपने जो है काम में, अपने व्यवसाय में, अपनी जॉब में, अपनी पढ़ाई लिखाई में ज़्यादा व्यस्त रहे, जिसकी वजह से आपने इस बारे में सोचा नहीं। क्योंकि हम जो भी सोचते हैं वो जो है लाइफ सिचुएशन हम अट्रैक्ट करते हैं। क्योंकि आपने अभी तक सोचा ही नहीं था, इसलिए आपकी लाइफ में वो चीज़ें अभी नहीं आई थी, ऐसा मुझको ऐसा लग रहा है। लेकिन अब ये जो है, या फिर आपने कोशिश करी थी, लेकिन कोशिश कितनी करी थी, सिर्फ सेवेंटी परसेंट कोशिश करी थी, आपने ज़्यादा कोशिश नहीं करी थी। तो ये कार्ड स्प्रेड देख के ऐसा लग रहा है, ये जो विश स्प्रेड आपका देख के ऐसा लग रहा है कि आपकी मन की इच्छा कि आपकी लाइफ में कोई आए, वो उसकी अब शुरुआत हो गई है। जैसे कि मैंने आपको बताया, तीन महीने के अंदर अंदर जब भी जब भी आप ये आ, Pile रीडिंग करेंगे तो आपको उस दिन से तीन महीने का टाइम अपना लेके चलिएगा आप। तो कार्ड्स आपको कह रहे हैं द फूल का कार्ड, यस नई शुरुआत हो रही है, लेकिन ध्यान से बहुत सोच समझ के आगे चलिएगा। उसके बाद थोड़ी डिफ़िकल्टीज तो आ रही हैं, लेकिन तीन महीने के अंदर अंदर आपको बहुत अच्छे उसके रिजल्ट मिलेंगे। आपकी लाइफ में कोई ना कोई आने वाला है, कोई रिश्ता आने वाला है जो कि बहुत ही खूबसूरत रिश्ता होगा, और जो लड़का होगा या लड़की होगी बहुत सेटल्ड होगा और प्रैक्टिकल होगा, सुलझा हुआ होगा और कोई पुरानी जानकारी में से निकलेगा। देखिए हमारे पास आया है सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड। सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड ये कहता है कोई पुरानी जान पहचान, कोई पुराना खानदान या पुराना कोई मित्र वो सामने निकल के आएगा या रिश्तेदारी आएगी, वहां पे जो है आपके रिश्ते की बात आगे निकलेगी और फिर आपकी जो है आपका जो रिश्ता भी होगा और शादी की भी जो कहते हैं सगाई हो जाएगी या रिश्ता तय हो जाएगा और उसके बहुत अच्छे चांसेस नज़र आ रहे हैं। तो जिनका मैंने अभी लव relationship के लिए कहा या शादी के लिए कहा, उनकी लाइफ में तो खुशखबरी आ रही है। अब देखते हैं करियर के लिए, जिन्होंने ये सोचा हमारा करियर जिस जिस जगह पे हम लेके जाना चाहते हैं वो क्या तीन महीने के अंदर वो वो वाला रिजल्ट हमें देगा, या फिर हमारी जॉब उतनी अच्छी लग जाएगी, या फिर हमारी पढ़ाई लिखाई का रिजल्ट जिस तरह से हम चाहते हैं वो मिल जाएगा। तो देखिए, आपने उतनी मेहनत अभी की नहीं है, अभी आप बिल्कुल हाथ पे हाथ रख के बैठे हैं, बिल्कुल द फूल बन के बैठे हैं, आपको लग रहा है सब कुछ हो जाएगा और आप थोड़े से अगर इसको देखें तो ओवर कॉन्फिडेंट हो रहे हैं और सेवेंटी परसेंट उसमें मेहनत कर रहे हैं, पूरी मेहनत भी नहीं कर रहे हैं। लेकिन फिर भी जैसे ही आप जो है उसके तरफ ध्यान देना शुरू करेंगे, अपना फोकस उधर करेंगे, ये रीडिंग इसीलिए आपको यही सलाह दे रही है कि अपना फोकस उधर दीजिए, टारगेट करिए, प्लानिंग करिए और जो भी मेहनत उसमें इन्वेस्ट करनी है इन्वेस्ट करिए। अगर आप उसमें पैसा लगाना है तो वो भी लगाइए, हाँ, और अपने इमोशंस को बैलेंस करिए, यानी कि डर का या फिर घबराहट का कोई भी जगह नहीं है इस वक्त आपकी लाइफ में। अगर आपने वाकई अपने सपनों को पूरा करना है, अपने विश को पूरा करना है, तो विश आपकी ज़रूर पूरी होगी। और जो पुरानी बहुत समय से आपने इच्छा की हुई है उसका रूप साक्षात होके आपके सामने होने जा रहा है। क्योंकि उसके बाद फिर आपके लिए भी सेम चीज़ कहूँगी, क्योंकि फोर ऑफ वॉन्ड्स खुशियां ही खुशियां लेकर आता है, आपकी लाइफ को जो है बिल्कुल फोकस कर देता है, स्टैंड कर देता है। चार वॉन्ड्स हैं, चार वॉन्ड्स पे बिल्कुल उसको जो है सेटल कर देगा, आपकी लाइफ सेटल हो जाएगी, आपका करियर सेटल हो जाएगा, आपकी जो रिजल्ट है वो भी बहुत अच्छा आएगा। और साथ में देख रहे हैं आप four of wands, four of wands में कितने खूबसूरत ये फूल बेले लगी हुई हैं, लोग बहुत खुश हैं, पार्टी हो रही है। तो आपके लिए जो है आपकी विश मैनिफेस्टेशन आप करिए, आपको पूरी की पूरी सफलता मिलेगी। अब चलते हैं हम health के लिए। health के लिए अगर देखा जाए तो आप अपनी health की तरफ बिल्कुल ध्यान नहीं दे रहे हैं। health के लिए ये बहुत तो नुकसान नहीं कर रहा, लेकिन हाँ थोड़ा बहुत ये जो है health इश्यूज के लिए ये सेकंड Pile थोड़ी ठीक नहीं है। तो आपकी अगर आपकी ये इच्छा हो रही है कि आप बिल्कुल स्वस्थ हो जाएं और बिल्कुल जो है आपकी जो अगर मैं कहूँगी कि जिसका जिसको डायबिटीज़ है, जिसका शुगर लेवल थोड़ा हिलता रहता है, तो उसको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा। अगर वो ये सोच रहा है कि वो आने वाले तीन महीनों में बिल्कुल अपनी शुगर को जो कंट्रोल कर लेगा, तो उसके लिए मैं ये कहूँगी नहीं, आपको बहुत ज़्यादा अपना ध्यान रखना पड़ेगा, आपको अपनी आईसाइट का ध्यान रखना पड़ेगा, आपको विटामिन डी का ध्यान रखना पड़ेगा। थोड़ी देर धूप में ज़रूर सुबह की धूप में बैठना चाहिए, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि health बहुत ज़्यादा परफेक्ट मुझे नज़र नहीं आ रही है। जो छोटी मोटी आपको तकलीफ़ें चल रही थी वो अभी और मुझे आगे नज़र आ रही है। पित्त की शिकायत नज़र आ रही है, गर्मी की शिकायत नज़र आ रही है, जोड़ों की शिकायत नज़र आ रही है। हाँ, यूरिक एसिड आपकी बॉडी में बढ़ सकता है, इसलिए पल्सेस वगैरह खाने, दाल वाले, दालें वाले थोड़ा कमी कर दीजिए, कंट्रोल करिए और पानी पीजिए। जितना पानी पिएंगे, जितना पानी का सेवन करेंगे, ये चीज़ें आपको बिल्कुल कंट्रोल में रहेंगी। हुँ? वैसे ये चीज़ें क्योंकि सारे माइनर अरकाना कार्ड्स हैं इसलिए ज़्यादा देर के लिए नहीं सही रहेंगी। जैसे आपको प्रॉब्लम्स आएंगी, अगर आप अपना ध्यान रखेंगे तो वैसे ही वो दूर भी हो जाएंगे। बस आपको पानी बहुत ज़्यादा पीना है, ठीक है। तो चलिए अब हम देखते हैं हमारे जो है एंजल टैरो कार्ड्स क्या कह रहे हैं। एक तो आया है हमारा यूनिटी, यानी ट्रेडिशनल व्यू पॉइंट्स और methods, spiritual organisations, seek out mentors and like minded friends, यानी कि जो ट्रेडिशन आपके चले चले आए हैं, जिस तरह से आपके रीति रिवाज चले आए हैं, उनको आप फॉलो करिए। जैसे कि आपको ये भी हो सकता है कि शादी शादी के लिए मैंने बताया कि हाँ उसके बहुत अच्छे चांसेस हैं, तो कोशिश करिएगा जैसे जो आपके घर के ट्रेडिशंस हैं उनको आप पूरी तरह से निभाएं और पूरी तरह से उनको फॉलो करें। और अपने जो लोग हैं, अपनी फैमिली के लोग हैं, उनके साथ रहें और जो आपके जैसे थॉट प्रोसेस रखने वाले हैं, सोच विचार वाले हैं, उनके साथ रहें, जिससे कि आपको बहुत अच्छा भी लगेगा और वो आपको बहुत अच्छा गाइड भी करेंगे, रास्ता भी दिखाएंगे। फिर आपका कार्ड आया है द सन। आर्कएंजल यूरियल क्या कह रहे हैं? आर्कएंजल यूरियल कह रहे हैं happy outcome, brilliant new ideas that lead to success, have confidence in yourself. बस कॉन्फिडेंस को आपको बरकरार रखना है, अपने आप को मजबूत रखना है, अपने पे विश्वास रखना है, अपनी इनर वॉइस को सुनना है और आपके सारे जितनी भी wishes हैं वो पूरी की पूरी मैनिफेस्ट होंगी, पूरी होंगी। तो अब देखते हैं जो आपके ये एंजल्स हैं, एंजल्स आपके लिए क्या कह रहे हैं। एंजल्स आपके लिए कह रहे हैं विजुअलाइजेशन। उनका ये मैसेज है कि विजुअलाइजेशन अभी से जो आपकी इच्छाएं हैं उनको विजुअलाइज करना, करना शुरू कर दीजिए, इमेजिन करना शुरू कर दीजिए, अपने सोच विचार में, अपने दिमाग में छवि बना लीजिए कि जब वो आपकी विश पूरी होगी, जब वो आपकी विश पूरी होगी तो उसका क्या रूप होगा, वो कितनी खूबसूरत नज़ारा होगा, कितना सुंदर नज़ारा होगा, आपको कितना अच्छा लगेगा। तो विजुअलाइजेशन कहता है कि आपकी जो है इच्छाएं पूरी होने वाली हैं और आप उनको विजुअलाइज करना शुरू कर दीजिए, इमेजिन शुरू कर दीजिए, पॉजिटिव प्रेजेंट affirmation दीजिए कि जो आप चाहते हैं वो अब हो गया है और आप उस लाइफ को जी रहे हैं। तो ये थी हमारी सेकंड Pile की रीडिंग, ठीक है। और जो है अगर आप लोगों को अच्छी लगी हो सेकंड Pile की रीडिंग तो मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और मुझे बताइएगा आपके साथ ये कितनी कनेक्ट हुई हैं और आपको कैसा महसूस हो रहा है। तो चलिए अब हम तीसरी Pile की तरफ जाते हैं। तीसरी Pile क्या कह रही है? तीसरी Pile की रीडिंग करने से पहले आप लोग अपनी आंखें मूंद लीजिए और लंबी गहरी सांस खींचिए। लंबी गहरी सांस खींचने के बाद अपनी विश जो आप सोच रहे थे उसके बारे में सोचिए कि वो पूरी हो रही है। बिल्कुल पॉजिटिव रहिए। आज में उसको उसको आज में कन्वर्ट करिए कि हाँ हो रही है। इसका रिजल्ट जिस भी दिन आप देखेंगे, ये Timelessreading है, जनरल रीडिंग है, तीन महीने के अंदर अंदर आपकी विश कंप्लीट होने में, पूरी होने में आपके सामने सामने आके आपको महसूस करा देगी कि हाँ मैं पूरी हो रही हूँ। और आप जो है जो भी विश है, देखिए ये कार्ड्स क्या कह रहे हैं कि कितने आपको उसमें सफलता मिलेगी। ठीक है, तो चलिए अब मैं कार्ड्स जो हैं आपके लिए स्प्रेड कर रही हूँ। पहला हमारा कार्ड है किंग ऑफ स्वॉर्ड्स, दूसरा हमारा कार्ड है nine of wands, then eight of cups, then the hermit, three of swords, and then six of wands, and then the last is nine of swords. Yes, जिन्होंने भी ये थर्ड Pile सेलेक्ट किया था, हुँ? तो चलिए अब हम उनके लिए शुरू करते हैं रीडिंग। अगर तो आपने किसी relationship के लिए इसको सेलेक्ट किया था, शादी के लिए इसको सेलेक्ट किया था, तो उसके लिए आ, उस नज़र से अगर हम इस स्प्रेड को देखें तो पहला आ रहा है किंग ऑफ स्वॉर्ड्स, यानी कि आ, आपको गुस्सा शायद बहुत ज़्यादा रहता है और आप बहुत ज़्यादा पावर से शायद चीज़ों को हासिल करना चाहते हैं, अपनी विश पूरी करना चाहते हैं। ऑल्दो आप किसी चीज़ की वेट भी कर रहे हैं, आपको ऐसा लग रहा है कि आपको जो चाहिए वो आपको कब मिलेगा, जो भी पर्सन आप चाहते हैं उसकी आप बहुत इंतज़ार भी कर रहे हैं। शायद आपके लवर कह लीजिए या शादी का रिश्ता कह लीजिए, या शायद आपकी आ, किसी के साथ relationship रहा है और उसमें एट ऑफ कप्स आ रहा है। एट ऑफ कप्स यानी कि आपको बहुत अच्छा रिस्पॉन्स वहाँ से नहीं मिल रहा है, फिलहाल वहाँ से आपको बहुत अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है और अभी मिलने की गुंजाइश भी नज़र नहीं आ रही है, क्योंकि वो पर्सन शायद जो है अपनी किसी और दौड़ धूप में, किसी और सपने को पूरा करने में लगा है, आपकी तरफ उसका ध्यान नहीं है। अगर आपके लिए कहें कि कोई और आपकी लाइफ में आने वाला है, तो इस वक्त आपकी सिचुएशन ऐसी हो रही है कि आपका भी जो है प्यार मोहब्बत की तरफ से जो है ध्यान थोड़ा हटा हुआ है। आपको ऐसा लग रहा है कि ये सब बेकार होता है, ये सब फरेब होता है, ऐसा कुछ भी नहीं होता है, और किसी के ऊपर भी आप इमोशनली जो है विश्वास नहीं कर पा रहे हैं। तो आपकी जो ये विश स्प्रेड है ये भी ये कह रही है आपको बिल्कुल उम्मीद भी नहीं है कि आगे आपकी लाइफ में जो है जो प्यार हो आएगा या अभी जो है कोई शादी की खबर आएगी। क्योंकि एक तो ना किंग ऑफ स्वॉर्ड्स है, किंग ऑफ स्वॉर्ड्स मीन्स आप अपनी शर्तों पे रहना चाहते हैं, तो अगर आप अपनी शर्तों पे रहेंगे तो ये तो मुश्किल हो जाएगा, ये ड्रीम फुलफिल होना थोड़ा दिक्कत हो जाएगा। फिर आप चाह रहे हैं अपने आप हो जाए, अपने आप चीज़ें नहीं होती हैं, आप किसी चीज़ की वेट कर रहे हैं। देखिए ये नाइन ऑफ वॉन्ड्स हैं, आपने जो है आठ वॉन्ड्स लगा ली हैं, एक हाथ में लेके खड़े हैं, इंतज़ार कर रहे हैं, शायद किसी का इंतज़ार कर रहे हैं और वो अभी नहीं आ रहे हैं क्योंकि उन आपको उन्हीं की इंतज़ार है, आपको कोई पर्टिकुलर रिश्ते की इंतज़ार है, पर्टिकुलर पर्सन की इंतज़ार है, या पर्टिकुलर आपकी चॉइस है कि आपको उसी तरह का पर्सन चाहिए अपनी लाइफ में। तो अगर आप थोड़ी सी ढील नहीं देंगे, थोड़ा सा अपनी चॉइसेस में रिलैक्सेशन नहीं लाएंगे, तो वो थोड़ा सा मुश्किल है, क्योंकि आ, सबको सब कुछ नहीं मिलता है लाइफ में। तो वहाँ पे आपको थोड़ा सा नीचे आना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा ऊंचा जो है या बहुत ज़्यादा चॉइस आपको त्याग करनी पड़ेगी। फिर ऐसे ही दिख रहा है द हर्मिट का कार्ड आ रहा है, तो हाँ बहुत आप सुस्त महसूस कर रहे हैं इस चक्कर से कि आपको इस थॉट से कि आपकी लाइफ में कोई हो नहीं रहा, कुछ relationship आप बन नहीं रहा या शादी के लिए कुछ बात आगे नहीं बढ़ रही है और आप ग्रो करते जा रहे हैं, एज बढ़ती जा रही है, आप बहुत अपने आप को लोनली भी महसूस करेंगे। लेकिन जब तक ये एटीट्यूड आपका रहेगा, जब तक ये एटीट्यूड आपका रहेगा, तब तक गुड न्यूज़ के लिए आपको अपना थॉट प्रोसेस थोड़ा चेंज करना पड़ेगा। यहाँ पे भी देखिए आपका दिल में जो है थ्री ऑफ स्वॉर्ड्स आ गया है। ऑल्दो आप हार नहीं मान रहे, अभी भी नहीं हार मान रहे हैं, अभी भी इसी किंग ऑफ स्वॉर्ड्स में पावरफुल माइंड के और अपनी विश को पूरा करने के चक्कर में जो है आप उसी को जिद को पकड़ के बैठे हुए हैं, जो कि आपको ये कह रहा है नहीं एक दिन होगा, एक दिन होगा। वैसे तो मैं ये ज़रूर कहूँगी कि फेथ रखना चाहिए, लेकिन जिद नहीं करनी चाहिए। बी पॉजिटिव, आप पॉजिटिव affirmation डालिए, बट जिद नहीं करिए। जिद करने से शायद आपको दिक्कत हो सकती है। और अभी इन तीन महीनों में थोड़ा मुझे मुश्किल लग रहा है। मैं अभी अभी आपके इसके बाद मैं आपको बताऊंगी relationship जिनकी दिक्कत है, मैं बताती हूँ आपको करना क्या है। हम्म, तो ये नाइन ऑफ स्वॉर्ड्स भी बता रहा है कि आप जीना चाहते हैं, आप घर बसाना चाहते हैं, आप लाइफ में love चाहते हैं, relationship चाहते हैं, जो कि अभी थोड़ी ये मुश्किल हो रही है, इसलिए आप थोड़े दुखी भी नज़र आ रहे हैं। आपको क्या करना है, आप एक काम करिएगा, एक काली हल्दी, हल्दी एक पंसारी से लेके आइएगा, काली हल्दी का छोटा सा टुकड़ा। अगर आपको चाहिए हो तो आप मुझसे भी ले सकते हैं, मुझे आप Whatsapp पे कांटेक्ट करिएगा, मैं आपको दूंगी। अगर वाकई में आपको शादी की और relationship की प्रॉब्लम है, उसके लिए अगर relationship की प्रॉब्लम है तो आप रोज़ क्वार्ट्ज का इस्तेमाल करिए, वो क्रिस्टल को आप पहनिए, उसका पानी पीजिए, आपकी लाइफ में love आ जाएगा। अगर आपको शादी की प्रॉब्लम है, शादी नहीं हो रही है, तो काली हल्दी की गांठ चांदी के ताबीज़ में डाल के पीले धागे में करके थर्सडे के दिन आपको पूजा करके पहननी है। उससे आपकी जो ये सिचुएशन है इससे आपको मुक्ति मिल जाएगी, ठीक है। और अगर हम देखते हैं जॉब के लिए, तो जॉब के लिए भी अभी आपकी, जबकि आपको लग रहा है कि कहीं पे आपको आ, आपको पास जवाब आने वाला है, लेकिन आपकी मन मुताबिक जॉब भी आपको मिलने में थोड़ी सी दिक्कत दिख रही है मुझे। <clears throat> लेकिन जॉब आपको मिल ज़रूर जाएगी, अभी अगले महीने में ही मिल जाएगी आपको। अगले महीने जो जब भी आप देख रहे हैं उसके नेक्स्ट मंथ, एक महीने के बाद आपको जॉब मिल जाएगी। लेकिन हाँ, वो पूरे हंड्रेड परसेंट जो आपको चाहिए वैसे तो नहीं होगी, पर अच्छी होगी। हाँ, जीत आपकी होगी, लेकिन पूरा जो अगर आप चाह रहे थे कि फॉर एग्जाम्पल आप चाह रहे थे कि आपकी एटी थाउजेंड सैलरी हो, तो वो फिर आपकी सिक्सटी सिक्सटी थाउजेंड ही होगी। तो बिल्कुल अप टू द मार्क जो आप चाह रहे थे उतना तो नहीं मिलेगा, बट हाँ हो जाएगी, जिसमें कि आप सेटिस्फाई नहीं होंगे, सेटिस्फैक्ट्री वो मुझे नहीं दिख रहा। यहाँ पे health के लिए ये रीडिंग, आपको अपनी health का बहुत ध्यान रखना पड़ेगा। एसिडिटी, एसिडिटी की तरफ बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। कोई सर्जरी भी हो सकती है, कोई ऑपरेशन भी हो सकता है, कोई चोट चपाट भी लग सकती है। इसलिए मंगलवार को आप ज़रूर अगर मंदिर जा सकते हैं तो जाइए, पर अगर नहीं जा सकते हैं तो आप हनुमान चालीसा का पाठ तो घर में कर ही सकते हैं, ज़रूर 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 करिए। और कोलेस्ट्रॉल भी मुझे दिख रहा है कि आपका बढ़ने की शिकायत हो सकती है। बोन डेंसिटी भी आप ज़रूर चेक करिए, आपकी आईसाइट भी नज़र आ रही है कि थोड़ी कमज़ोर हो सकती है, तो उसकी वजह से थोड़ा आप ना हो सकता है ब्लड प्रेशर लो की शिकायत भी दिख रही है। health की तरफ आपको अपना बहुत ध्यान देना पड़ेगा और अगर कोई मेडिकेशन की आप कोई लेते हैं, कोई दवाई लेते हैं तो उसको बहुत ज़्यादा रेगुलरली लेनी होगी और डॉक्टर के साथ कनेक्टेड रहना पड़ेगा। अगर health के लिए आपने ये सोचा है कि तीन महीने के अंदर अंदर आपकी कोई तकलीफ है या कुछ है वो ठीक रहेगी, या आपकी कोई विश है कि मैं बिल्कुल ठीक ठाक रहूं, हाँ जो भी आपकी दिक्कत होंगी वो शॉर्ट टर्म रहेंगी, बट उसकी कमज़ोरी, क्योंकि द हर्मिट का कार्ड आया है, कमज़ोरी ज़रूर लॉन्ग टर्म रहेगी, बट तकलीफ आके बहुत चांसेस हैं अगर आप डॉक्टर के साथ कनेक्टेड रहेंगे तो ख़त्म हो जाएगी। तो चलिए अब हम आगे देखते हैं कि आपके एंजल टेरो कार्ड्स आपके लिए क्या कह रहे हैं। एंजल टेरो कार्ड्स आपके लिए कह रहे हैं independent, queen of air, independent, experienced, realistic, witty. यानी कि सिचुएशन जो भी है आप थोड़े से रियलिस्टिक रहिएगा, आज में जीने की कोशिश करिएगा, प्रेजेंट में जीने की कोशिश करिएगा, इंडिपेंडेंट रहिएगा, ज़्यादा सोचिएगा नहीं, क्योंकि ये सारी सिचुएशन ज़्यादा सोचने से भी डेवलप हो रही है। और जो है नीचे लिखा है objective decision making, clearing away all that no longer serves you, seeing the humour in a situation. देखिए ये relationship के लिए ये भी जो ये कार्ड था ये भी बता रहा है कि कहीं पे आपका हार्ट ब्रेक हो सकता है, आपका जो पर्सन है उससे मनमुटाव हो सकता है। तो ये कह रहे हैं कि जो अगर कोई आपका दिल तोड़ के चला गया है तो उसको सोचना बंद कर दीजिए, वो पास्ट था, गॉन, आगे की तरफ जी, जिए, क्योंकि इसके बाद आपके पास विक्ट्री का भी कार्ड आ रहा है। और ये क्वीन ऑफ एयर भी यही बता रही हैं कि आपको आज में जीना है, हर सिचुएशन में ह्यूमर ढूंढना है। ह्यूमर यानी कि हंसी ढूंढनी है, खुशी ढूंढनी है, हर चीज़ को उसको उसकी पॉजिटिविटी के साथ एक्सेप्ट करना है, क्योंकि हर रात का सवेरा होता है, हर प्रॉब्लम हमेशा के लिए नहीं रहती है, उसको ख़त्म होना ही होता है। तो हमेशा पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ आपको अपनी लाइफ चलानी चाहिए। दूसरा कार्ड आपका आ रहा है द स्टार. आर्कएंजल जोफियल क्या कह रहे हैं? Happy times, make positive optimistic long term plans on the right path. यानी कि आप उन लोगों के साथ रहेंगे, रहना चाहिए जिन जो आपको हंसाएं, जो आपकी खुशी में शामिल हो, जो आपके साथ खुश हो, जो आपकी तरक्की में खुश हो, जो आपकी खुशी में खुश हो। ऐसे लोगों के साथ ज़्यादा समय बिताइए जो आपको क्रिटिसाइज करते हैं या आपकी बुराई करते हैं, आपकी कमियां निकालते हैं, उनके साथ रहना बंद कर दीजिए। पॉजिटिव रहिए, ऑप्टिमिस्टिक रहिए, आशावादी रहिए, लंबे लंबे प्लान ज़रूर बनाइए, सपने देखेंगे तभी पूरे होंगे। और बिल्कुल अगर आप ये करते हैं तो आप बिल्कुल सही रास्ते पे चलेंगे। अब आपके जो एंजल्स हैं वो आपके लिए क्या मैसेज दे रहे हैं। एंजल्स कह रहे हैं डिटॉक्सिफिकेशन। डिटॉक्सिफिकेशन का मतलब है अपने अंदर की जितनी कड़वाहट है, क्योंकि आपको फर्स्ट कार्ड आया किंग ऑफ स्वॉर्ड्स, यानी कि अंदर बहुत ज़्यादा गुस्सा, रोष, पावर को पसंद करना, वो जिद, वो सब कुछ है। तो डिटॉक्सिफिकेशन मतलब उसको जो वो एक पॉइजन बनता जा रहा है बॉडी में, गुस्से में, हेट्रेड में, या जो सेटिस्फैक्शन आपको नहीं मिल रही है, एंजाइटी में, स्ट्रेस में, उसको डिटॉक्सिफाई कर दीजिए, उसको पूरी तरह से शरीर से निकाल दीजिए। उसके लिए आपको मेडिटेशन करना चाहिए, ताज़ी हवा में घूमना चाहिए और नंगे पैर घास पे चलना चाहिए, लाइट कलर के कपड़े पहनने चाहिए। ऐसा आप करिए तो ये जो विश मैनिफेस्टेशन जिन्होंने भी थर्ड Pile चूज़ किया है, ये आप अपने कर्मों से, अपने एफर्ट से इसके रिजल्ट्स को आप चेंज कर देंगे। ये मेरा आपसे वायदा है। और जहाँ पे भी आपको लगे कि आपको मेरी सलाह लेनी है, मुझसे कंसल्ट करना है, तो मुझसे बिल्कुल आप घबराइएगा नहीं, शर्माइएगा नहीं, तुरंत मुझे Whatsapp पे मैसेज करिएगा, कॉल मत करिएगा, ठीक है। तो ये था हमारा wish manifestation card reading, three pile card reading. और आप लोगों को अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ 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 आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, जिससे कि आ, मुझे ये पता रहे कि मेरी रीडिंग्स आपसे कितना रिलेट हो रही हैं, और उसी से मैं फिर आगे आपको जो है और आपके जो सजेशंस दे सकती हूँ, आपको डिसीज़न बना लेने में आपको हेल्प कर सकती हूँ। तो ये था मेरा three pile reading wish manifestation का, जिसको कि जो कि टाइमलेस है, जनरल है, जो कि तीन महीने जब भी आप देखेंगे वो तीन महीने तक वो रीडिंग एग्जिस्ट करेगी, उसके रिजल्ट्स आपको मिलेंगे और जो उपाय मैंने आपको बताए हैं उनको आप फॉलो करिएगा। और अपने नए वीडियोस में मैं सिजिल मैजिक, अगर आपने सुना हो सिजिल मैजिक के बारे में, उसके बारे में मैंने बहुत पढ़ाई कर रही हूँ और खोजबीन कर रही हूँ, रिसर्च कर रही हूँ, वो मैं आपके सामने लाने वाली हूँ। इसलिए मेरा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और जो कनेक्टेड रहिएगा, जिससे कि मेरे हर वीडियो आपको मिले। जो कि अब नेक्स्ट मेरे आने वाले हैं सिजिल मैजिक के ऊपर कुछ वीडियोस आएंगे, जो कि कोई भी कर सकता है, आप भी कर सकते हैं, हर कॉमन पर्सन कर सकता है, बस थोड़ा सा ध्यान से समझने की चीज़ है। तो तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए। Thank you, thank you, thank you so much. Always stay blessed. Good night. Take care.